हे दोस्तों, UttarakhandGk टेस्ट सीरीज, सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज, UttarakhandGk वन लाइनर्स या उत्तराखंड करंट अफेयर्स, ये सभी आपको मिलेंगे निःशुल्क हमारी वेबसाइट himwantuk.com पर। तो आज ही हमारी वेबसाइट को फॉलो करें और वेबसाइट पर आने वाले ढेर सारे टेस्ट सीरीज और उत्तराखंड संबंधी वरियस कंटेंट और उत्तराखंड करंट अफेयर्स का लाभ उठाएं। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या आप स्वयं अपने ब्राउजर में जाकर टाइप कर सकते हैं himwantuk.com। तो himwantuk.com पर निःशुल्क चलने वाले UttarakhandGk टेस्ट सीरीज, सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज का लाभ उठाएं और इन सभी टेस्टों का आपको फायदा मिलेगा आपके upcoming group C, Uttarakhand police और अन्य परीक्षाओं में। Hey guys, welcome to Devbhoomi Career Point. तो कैसे हैं आप लोग? I hope you all are doing great. तो देखिए, कंप्यूटर की जो टेस्ट सीरीज चल रही थी उसका पार्ट 29 है और काफ़ी महत्वपूर्ण कंप्यूटर बेस्ड एमसीक्यू जिसमें आपको देखने को मिलेंगे। देखिए दोस्तों, मैं हमेशा बोलता हूँ कि हमारे चैनल पे जो टेस्ट सीरीज आती है UttarakhandGk की, जीके की, सामान्य हिंदी की और कंप्यूटर की, इसको आपने ज़रूर फॉलो करना है, ठीक है। अभी लास्ट आपका जो ग्रुप सी का एग्ज़ाम हुआ था वो 15, 16, 17 मार्च को स्टेनो और आपका पर्सनल असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ था, जहां पर जीएस वाले सेक्शन में कंप्यूटर के दो प्रश्न हर पाली के प्रश्न पत्र में पूछे गए थे, ठीक है। तो इसलिए कंप्यूटर के एमसीक्यूज भी आपके ग्रुप सी पेपर के लिए महत्वपूर्ण है, मैं हमेशा बोलता हूँ। तो चलिए देखेंगे आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने, टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग से क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो टेक्स्ट की जो फॉर्मेटिंग होती है उससे क्या तात्पर्य है, दिए गए विकल्पों में आपने बताना है। तो देखिए, फॉर्मेटिंग का मतलब यहाँ पे होता है दोस्तों लाइन स्पेसिंग, ठीक है, पहला ऑप्शन सही है इसमें। टेक्स्ट स्पेसिंग ये भी सही है, मार्जिन चेंज ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए बी सी, तीनों ही सही हैं, ठीक है। किसी भी टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग अगर हम कर रहे हैं तो ये सभी चीज़ें इसमें प्रयुक्त होंगी, ठीक है। तो ऑप्शन डी राइट है इसमें। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से किस विधि द्वारा टेक्स्ट के विभिन्न रंगों, आकारों व प्रकारों से आकर्षक बनाया जाता है? तो कौन सी मेथड यहाँ पे यूज की जाती है जिसके द्वारा किसी भी टेक्स्ट के विभिन्न रंगों, आकारों और प्रकारों से उसको आकर्षित बनाया जाता है, ठीक है। जो अभी हम टेक्स्ट लिखते हैं ना, उसको अलग रंग दे सकते हैं, हम आकार दे सकते हैं, प्रकार कर सकते हैं। तो ये हमारा किस में रहता है, किससे हम ये चीज़ें इम्प्लीमेंट कर सकते हैं वहाँ पे या अप्लाई कर सकते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन है वर्ड आर्ट से, ठीक है। ऑप्शन ए इसमें सही उत्तर हो जाएगा। वर्ड आर्ट के द्वारा हम टेक्स्ट के विभिन्न रंगों, आकारों और प्रकारों को आकर्षक बना सकते हैं। अगला देखिए, स्प्रेडशीट में प्रत्येक बॉक्स को क्या कहते हैं, ठीक है। पूरे ऑप्शन एक बार देख लेते हैं अच्छे से।
चलिए अब आ गए ऑप्शन आपके सामने। तो स्प्रेडशीट में प्रत्येक बॉक्स को क्या कहा जाता है? जो स्प्रेडशीट बनती है ना हमारी, ठीक है, एम एस एक्सेल में, तो वहाँ पर प्रत्येक जो बॉक्स होता है वो कहलाता है सेल, यानी कि ऑप्शन ए इसमें सही आंसर हो जाएगा, सेल बोलते हैं इसको, ठीक है। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। एच टी एम एल द्वारा कोडिंग करके बनाई जाने वाले वेब पेजेस की एक्सटेंशन क्या होती है? तो देखिए एच टी एम एल के द्वारा ही कोडिंग करके कोई भी वेब पेज बनता है, कोई भी एप्लीकेशन बनती है, कोई भी वीडियो गेम बनता है, सभी में हमारी कोडिंग होती है। कोई भी सॉफ्टवेयर जो डेवलप होता है वो कोडिंग के थ्रू ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है एच टी एम एल द्वारा जो कोडिंग होती है उसका एक्सटेंशन क्या होता है। एक्सटेंशन का मतलब कोडिंग की जो फाइल हो जाएगी वो क्या होगी। जैसे हम वर्ड पे कोई फाइल बनाते हैं तो डॉक का उसका एक्सटेंशन होता है, ठीक है। कोई हम पी डी एफ बनाते हैं तो डॉट पी डी एफ उसका एक्सटेंशन होता है, होता है ना। ऐसे हम पावर पॉइंट पे कुछ बनाते हैं प्रोजेक्ट तो पी पी टी हो जाता है हमारा। तो ऐसे यहाँ पर वेब पेज की जो एक्सटेंशन होगी एच टी एम एल कोडिंग के द्वारा, ये या तो डॉट एच टी एम एल होगी या डॉट एच टी एम होगी, यानी कि ऑप्शन सी इसमें बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। ए और बी दोनों हो जाएंगे इसमें। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। उच्च स्तरीय भाषा में लिखित प्रोग्राम क्या कहलाता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है देखिए, ठीक है। तो उच्च स्तरीय भाषा जो होती है ना, हाई लेवल लैंग्वेज, तो उसमें जो भी लिखित प्रोग्राम होता है उसको क्या कहा जाता है? तो ये कहलाता है दोस्तों सोर्स प्रोग्राम, ठीक है। ऑप्शन ए इसमें सही उत्तर हो जाएगा, सोर्स प्रोग्राम। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। डॉक्यूमेंट में लिखे टेक्स्ट को दाएं तरफ से सेलेक्ट करने के लिए डैश डैश कीज का प्रयोग किया जाता है। तो कोई डॉक्यूमेंट हमने लिखा है दोस्तों, डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट को अगर हम दाएं तरफ से यहाँ से सेलेक्ट कर रहे हैं एक साथ, तो कौन सी कीज़ दबाते हैं हम, ठीक है। तो सेलेक्ट करने के लिए हम दबाएंगे हमेशा शिफ्ट प्लस, यानी कि ऑप्शन ए इसमें सही उत्तर जाएगा, शिफ्ट प्लस ऑप्शन ए। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोलता है डैश डैश में प्रस्तुतिकरण की विभिन्न स्लाइडों की बाहरी रूपरेखा होती है, ठीक है। तो प्रस्तुतिकरण का मतलब होता है प्रेजेंटेशन। तो डैश डैश में प्रेजेंटेशन की जो अलग-अलग डिफरेंट स्लाइड होती है तो उनकी जो आउटर रूपरेखा होती है वो कैसी होगी, ठीक है। तो बाहरी रूपरेखा यानी कि आउटलाइन भाग में, इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी, आउटलाइन भाग में प्रस्तुतिकरण की विभिन्न स्लाइडों की बाहरी रूपरेखा होती है, ठीक है। तो आउटलाइन भाग ही यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इसका। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एच टी एम एल भाषा के प्रोग्राम को रन करने के लिए डैश डैश सॉफ्टवेयर का प्रयोग होता है। तो एच टी एम एल जो भाषा होती है इसके प्रोग्राम को अगर हमने रन करना है तो कौन सा सॉफ्टवेयर दिए गए विकल्पों में से उपयोग होगा? तो इसके लिए हम यूज करते हैं दोस्तों इंटरनेट एक्सप्लोरर का, ठीक है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा इनमें से दिए गए विकल्पों के आधार पर, हाँ, इंटरनेट एक्सप्लोरर ऑप्शन सी। बाकी देखिए नोटपैड, वर्डपैड, वर्डपैड और एम एस वर्ड जो हैं ये हमारे सभी डॉक्यूमेंट वाले जो एप्लीकेशंस हैं वो हैं, ठीक है। यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं कोई भी।
एम एस वर्ड की विंडो को दो या अधिक भागों में बांटने की विधि डैश डैश कहलाती है। तो एम एस वर्ड की विंडो को अगर हम दो भागों में बांट दे रहे हैं स्क्रीन पे, तो ये मेथड क्या कहलाती है? तो इस मेथड को कहते हैं दोस्तों पेज ब्रेक। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा इसका आंसर, पेज ब्रेक करना। चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। ओएसआई मॉडल की लेयर्स, ओएसआई मॉडल की डैश डैश लेयर्स होती हैं। ठीक है, तो बताना है आपने ओएसआई जो मॉडल होता है इसकी कितनी लेयर्स होती हैं। तो देखिए ओएसआई मॉडल जब आपने पढ़ा होगा तब ये चीज़ें समझ में आएंगी आपको। सबसे पहले जानते हैं कि ओएसआई मॉडल क्या होता है। तो ओएसआई मॉडल का मतलब होता है दोस्तों किसी नेटवर्क में दो यूजर्स के मध्य कम्युनिकेशन के लिए जो रेफरेंस मॉडल होता है ना, दो यूजर्स के अंदर बीच में जो भी कम्युनिकेशन होगा उसके रेफरेंस के लिए जो मॉडल यूज़ किया जाता है उसी को ओएसआई मॉडल कहते हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे। और ध्यान रखेंगे इससे क्या होता है, ओएसआई जो मॉडल होता है कि किसी भी नेटवर्क में डेटा या सूचना कैसे सेंड या रिसीव करनी है, तो इसी पे बेस्ड ये मॉडल होता है पूरा। ठीक है, और ये सेवन लेयर्स होता है, ओएसआई जो मॉडल होता है ये सेवन लेयर्स होता है। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर है। तो सेवन लेयर्स होते हैं इसमें ओएसआई मॉडल में। तो कौन कौन सी लेयर होती है थोड़ा जान लेते थे कि पहली जो लेयर होती है वो कहलाती है फिजिकल, दूसरी जो लेयर होती है वो कहलाती है डाटा लिंक, तीसरी जो लेयर होती है वो कहलाती है नेटवर्क, चौथी लेयर कहलाती है ट्रांसपोर्ट, पांचवी लेयर कहलाती है सेशन, छठी लेयर कहलाती है प्रेजेंटेशन और सातवीं लेयर कहलाती है एप्लीकेशन। ठीक है, तो सात लेयर होती है ओएसआई मॉडल में, ध्यान रखेंगे। ठीक है, physical, data link, network, transport, session, presentation and application. Okay, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखिए ऐसे क्वेश्चन बनते हैं आजकल। अगला देखिए, हब एक डैश डैश डिवाइस है। तो हब जो होता है वो किस प्रकार की डिवाइस है? ठीक है, तो हब होती है दोस्तों एक्टिव डिवाइस, इनके ऑप्शन बी हो जाएगा इसमें से आंसर, एक्टिव डिवाइस। ओके, चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोलता है कि सी यू आई का पूरा रूप क्या होता है? सी यू आई अच्छा क्वेश्चन है। तो सी यू आई आजकल ऐसे देखिए, जो अभी एग्जाम हुआ था आपका पंद्रह सोलह सत्रह मार्च का आसोलिपिक वाला और वैयक्तिक सहायक का, उसमें ऐसे ही प्रश्न ज़्यादा पूछे गए थे जिसमें आ, ऐसे ही मतलब शॉर्ट फॉर्म पूछ ली थी, उसका विस्तृत रूप पूछा गया था वहाँ पे। ठीक है, तो सी यू आई का अर्थ जो होता है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, character user interface. ठीक है, तो कैरेक्टर यूजर इंटरफेस का ही संक्षिप्त रूप है सी यू आई. चलिए बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है देखिए, सूचनाओं को पंक्ति व स्तंभ के रूप में व्यवस्थित करने को डैश डैश कहा जाता है। तो जो भी इंफॉर्मेशन होती है उसको रोज और कॉलम के रूप में जो हम व्यवस्थित करते हैं ना, तो ये मेथड क्या कहलाती है? तो ये मेथड कहलाती है टेबल। ठीक है, ऑप्शन सी, इसको बोलते हैं टेबल। ठीक है, बहुत सिंपल है तो। ठीक है, तो दोस्तों ये था आज कंप्यूटर के महत्वपूर्ण एमसीक्यूज पार्ट 29, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन आज के डेट में पूछे जा रहे हैं। दोस्तों ये सीरीज़ ना केवल आपके लिए ग्रुप सी एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल होगी, बल्कि जितने भी सेक्शन में जहाँ पे कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टेस्ट सीरीज है ये। जैसे कोई लोग ट्रिपल सी की तैयारी कर रहे हैं, अभी आने वाले ट्रिपल सी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण है, ठीक है। ट्रिपल सी का जो एग्ज़ाम होता है वहाँ पर आपको ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और ट्रिपल सी बहुत सी पोस्ट में अनिवार्य है, तो आपको ट्रिपल सी करना भी ज़रूरी है। आप मैं बोलूँगा कि जिन लोगों ने ट्रिपल सी नहीं किया, भविष्य में जो भी वैकेंसीज आएंगी उनके हिसाब से ट्रिपल सी आप ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलेंगे आपको जल्दी नेक्स्ट टॉपिक में किसी अन्य टेस्ट सीरीज या अन्य वरीयस टॉपिक के साथ। तब तक आप लोग अच्छे से अपनी स्टडी करें दोस्तों। जितने भी टॉपिक आते हैं इन सभी टॉपिकों को ज़रूर देखें, कोई भी क्वेश्चन स्किप ना करें। हो सकता है जिस दिन आप कोई क्वेश्चन या टेस्ट सीरीज स्किप कर दें, वहीं से आगामी परीक्षा में दो क्वेश्चन बन जाए। तो हर टेस्ट सीरीज महत्वपूर्ण है, मैं हमेशा बोलता हूँ। ज्ञान की कोई भी वस्तु आपको जहाँ से भी मिले उसको लपेट लेना चाहिए, क्योंकि ज्ञान का जो भंडार है, एक ज्ञान एक अथाह महासागर है। जितना आप लेंगे उतना आप गहरा जाते रहेंगे, लेते रहेंगे, गहरा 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 जाते रहेंगे, वो ख़त्म ही नहीं होगा, ठीक है। इसलिए जहाँ से भी मिले लेना चाहिए, ज्ञान बांटना भी चाहिए, ज्ञान बांटने से ही ग्रोथ ज़्यादा होती है। So thank you for watching guys, अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।